Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 24 paper leak के regarding आज Supreme Court में hearing थी। उस hearing के दौरान क्या-क्या हुआ ये मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। तो इसमें Supreme Court ने कहा है कि इसके regarding, paper leak के regarding एक नोटिस जारी किया जाएगा और जो ग्रेस मार्क्स वाला मैटर है वो विड्रॉल किया जा रहा है यहाँ पर, यानी कि वो विड्रॉल कर लिया गया है जो ग्रेस मार्क्स वाला था जिसकी कल सुनवाई हुई थी यहाँ पर। इसके बाद में कोर्ट ने जो एनटीए के काउंसिल हैं उससे कहा है कि ये आप दो वीक के अंदर अंदर इसके बारे में फाइल काउंटर करें यहाँ, और नेक्स्ट जो hearing होगी वो 8 जुलाई को होगी इसमें। इसके बाद में जो याचिकाकर्ता के वकील हैं उन्होंने कहा कि इसकी सीबीआई जांच करवाई जाए। तो Supreme Court ने कहा कि अभी क्या हम इसके बारे में सीबीआई जांच आज ही करवा सकते हैं क्या? उन्होंने कहा कि एक बार एनटीए को जवाब तो दाखिल करने दो। इसके बाद में जो याचिकाकर्ता के वकील हैं उन्होंने कहा कि ये 24 लाख स्टूडेंट का मैटर है, उनका ये क्वेश्चन है। तो इस पर Supreme Court ने कहा कि हम इसके बारे में समझते हैं और ये आप जो आपका प्रेयर है ये 8 जुलाई को रखें। इसके बाद में आगे जो याचिकाकर्ता के वकील हैं उन्होंने कहा है कि स्टूडेंट इस विषय पर सुसाइड कर रहे हैं कोटा में, और एनटीए और बिहार पुलिस का जो स्टेटस है उनको आप रिपोर्ट देने के लिए डायरेक्ट करें, यानी निर्देशित करें, निर्देश दें उनको कि एनटीए और बिहार पुलिस अपना स्टेटस है वो बताएं कि उनका अभी तक क्या स्टेटस है। इसमें Supreme Court ने बोला कि आप जो कोटा के अंदर सुसाइड हो रहे हैं ये आप अननेसेसरी इमोशनल आर्गुमेंट्स यहाँ न करें, ये कहा है Supreme Court ने। इसके बाद में जो याचिकाकर्ता के वकील हैं उन्होंने कहा कि जो Exam के दौरान प्रत्येक कैंडिडेट से संबंधित संपूर्ण परीक्षा का विवरण 8 जुलाई तक प्रस्तुत किया जाना चाहिए, 8 जुलाई से पहले ये पेश किया जाना चाहिए। तो इसके बाद में जो दूसरे वकील थे याचिकाकर्ता के, उन्होंने भी कहा कि एनटीए ने कल जो डिसीजन दिया था उसमें ये डिस्क्लोज नहीं किया कि ये इसमें पंद्रह स्टूडेंट में क्वालिफाइड और डिसक्वालिफाइड कितने स्टूडेंट्स हैं, इसमें 790 क्वालिफाइड स्टूडेंट बताए, सात सौ तिहत्तर डिसक्वालिफाइड ये बताए, तो इसने ये पूरा डिस्क्लोज नहीं किया है, ये कहा है दूसरे वकील ने। तो इसके बाद में लास्ट में ये हुआ है कि ये बेंच है उन्होंने कहा है कि इसकी जो सुनवाई होगी वो 8 जुलाई को होगी, अभी जो नेक्स्ट hearing होगी वो 8 जुलाई को होगी। तो ये Supreme Court की कार्रवाई है, यानी कि 8 जुलाई को ही paper leak के regarding ये मैटर सुना जाएगा। एक पहले की पिटीशन लगी हुई थी जो फर्स्ट जून की थी paper leak के regarding, उसकी भी 8 जुलाई को hearing है, और आज वाले paper leak के regarding जो मैटर था उसकी भी 8 जुलाई को hearing है। जितने भी सारे हाई कोर्ट में इसके regarding केस फाइल किए गए थे उन सबको फॉरवर्ड कर दिया गया है Supreme Court में, यानी कि उन सारे केसेज को क्लब कर दिया गया है, मर्ज कर दिया गया है। अभी उन सब की हाई कोर्ट्स के जो केसेस फाइल हुए थे वहां सुप्रीम कोर्ट में ही सुनवाई होगी, इन केसेस के अंदर मर्ज कर दिया गया है उनको। तो ये फाइनल लास्ट में मैं आपको बता देता हूं कि paper leak का जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट में 8 जुलाई को सुना जाएगा, ये अभी तक का फाइनल है। तो ये जानकारी थी सुप्रीम कोर्ट hearing के बारे में। मिलेंगे नेक्स्ट डेट के, आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।